Hello everyone, welcome to genique JE AE Study. तो लास्ट टाइम हम बात कर रहे थे Types Of Level Instrument के बारे में, लेवल इंस्ट्रूमेंट के टाइप्स क्या होते हैं, उनके डिटेल इंफॉर्मेशन पे हम बात कर रहे थे, ठीक है।
Hello everyone, welcome to Genique JE AE Study.
तो जैसे कि मैंने आपको बताया था कि, अ, अ, dumpy level, Y level, reversible level, tilting level, IOP level और मॉडर्न लेवल, बहुत सारे तरह के लेवल थे, उन पर हमारा डिटेल डिस्कशन चल रहा था, उन पर हमारा डिटेल डिस्कशन जारी भी रहेगा। लेकिन उस डिस्कशन को कंटिन्यू करने से पहले, उस डिस्कशन, उस डिस्कशन को आगे बढ़ाने से पहले आई होप कि आप सभी अपने इस चैनल पर फटाफट आ चुके होंगे और टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन कर लेना ना, ठीक है, टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन कर लेना और शेयर जरूर कर दीजिए सेशन को जो है, ठीक है, फटाफट सबसे, और लाइक कर देंगे तो बहुत अच्छी बात है, ठीक है। तो आगे बढ़ते हैं हम लोग और डिस्कस करते हैं Types Of Level Instrument की बात मैं कर रहा था, Types Of Level Instrument, ठीक है, Types Of Level Instrument, Types Of Level Instrument, ठीक है, लेवल इंस्ट्रूमेंट, ठीक है। Types Of Level Instrument की बात करें अगर डियर, तो <clears throat> Types Of Level Instrument क्या है कि, अ, मैंने बताया था आपको डंपी लेवल पे हमारा डिस्कशन चल रहा था। हमारा जो पहला डिस्कशन चल रहा था डंपी लेवल पे, है ना, डंपी लेवल पे हमारा पहला डिस्कशन चल रहा था, डंपी लेवल, ठीक है, डंपी लेवल पे डिस्कशन चल रहा था। इसमें देखिए क्या क्या कंपोनेंट हो सकते हैं, इसमें क्या क्या कंपोनेंट होते हैं। टेलीस्कोप होगा डियर, पहला टेलीस्कोप, ठीक है, टेलीस्कोप जो है दो तरह के होते हैं, मैंने बताया था, एक एक्सटर्नल फोकसिंग टेलीस्कोप और एक इंटरनल फोकसिंग टेलीस्कोप, ठीक है, एक्सटर्नल फोकसिंग और दूसरा इंटरनल फोकसिंग, ठीक है, एक्सटर्नल फोकसिंग, इंटरनल फोकसिंग, ठीक है, इंटरनल फोकसिंग, ठीक है, दो टाइप के टेलीस्कोप थे हम लोगों के, ठीक है। उसके बाद टेलीस्कोप में जो है, टेलीस्कोप के बाद हम लोग आते हैं नेक्स्ट, इसमें बहुत सारे अभी, अ, इंस्ट्रूमेंट हमारे, बहुत सारे कंपोनेंट होंगे जो है, एक है आई पीस, आई पीस, ठीक है, आई पीस है, इसमें, अ, डियर जनरली रैम्सडन आई पीस ज्यादा यूज होता है, वैसे तो कई सारे हैं बट रैम्सडन आई पीस ज्यादा यूज होता है, ठीक है, रैम्सडन आई पीस। और इसमें टू, Plano convex lens, two plano convex lens use होते हैं, ठीक है ना, two plano convex lens use होते हैं। इसके बाद थर्ड पे हम लोग आते हैं, दैट इज ऑब्जेक्ट लेंस। क्या है dear? Object lens. Object lens की अगर मैं बात करूं तो ऑब्जेक्ट लेंस में आपका देखिए क्या क्या है। <clears throat> ऑब्जेक्ट लेंस में भी आपके, इसमें भी मैंने बोला था इंटरनल फोकसिंग टेलीस्कोप में डबल कनकेव लेंस यूज होता है, डबल कनकेव लेंस, ठीक है ना, double concave lens, okay, double concave lens use होता है डियर। ऑब्जेक्ट लेंस की अगर मैं बात करूं तो ऑब्जेक्ट लेंस में देखिए क्या है, ऑब्जेक्ट लेंस में जो है <clears throat> ठीक है, फ्लिंट कांच यूज होता है, जनरली फ्लिंट ग्लास यूज होता है, ठीक है। और इसके बाद नेक्स्ट आता है फोर्थ, जिसकी मैं बात कर रहा हूं, जो है फोर्थ आपका है जिसे हम लोग लेवल ट्यूब बोल सकते हैं, ठीक है, लेवल ट्यूब भी होता है। इसके बाद क्रॉस लेवल यूज होता है dear, cross level tube, cross level tube या इसी का शॉर्ट फॉर्म अब आ गया है pill box, bubble tube, pill box, ठीक है, पिल बॉक्स भी यूज होता है डियर, ठीक है। ये सारे कंपोनेंट मैं आपको बता दे रहा हूँ, ठीक है, ये पिल बॉक्स यूज होता है। इसके बाद नेक्स्ट जो इसमें आता है dear, X cross level tube, pill box, level tube के बाद जो है इसमें लेवलिंग हेड एक पोर्शन आता है, लेवलिंग हेड, लेवलिंग हेड पूरा सेट होता है डियर। इसमें ट्राइब्रेच, ट्राइब्रेच और ट्राइवेट, ट्राइब्रेच एंड ट्राइवेट दो जो है इसमें अल्फाबेटिकल है, बॉय वाला भी पहले आता है इसलिए ट्राइब्रेच, और वेट वैन वाला भी बाद में आता है इसलिए इसको ट्राइवेट बोलते हैं, ठीक है डियर, ओके। तो ये दो चीजें हैं आपका। इसके बाद <clears throat> सेवेंथ पे हम लोग बात करते हैं डियर, लेवलिंग हेड में ही उस हमारे साथ जुड़ते हैं लेवलिंग screw बोलते हैं जिनको, या फुट screw के नाम से जाना जाता है, लेवलिंग screw या फुट screw इन्हीं को बोलते हैं, ठीक है, फुट screw, फुट screw बोलते हैं डियर, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट आता है focusing screw of telescope. Telescope का भी फोकसिंग screw होता है डियर, फोकसिंग screw ठीक है, फोकसिंग screw के बाद नेक्स्ट आता है डियर, फोकसिंग screw के बाद जिसे बोलते हैं क्लैंप screw, ठीक है, क्लैंप screw, क्लैंप screw, ठीक है। क्लैंप screw के बाद नेक्स्ट आता है डियर टेन नंबर पर, जिसे बोलते हैं स्लो मोशन screw. क्या बोलते हैं डियर? स्लो मोशन screw. और टेंजेंट screw भी इसी को बोला जाता है। इसका एक नाम और है जिसे बोलते हैं डियर टेंजेंट screw, है ना, टेंजेंट screw, ओके। इसके बाद और भी बहुत सारी चीजें हैं जो इसमें छूट रही हैं, छूटेंगी, मैं आपको एक्सप्लेन करता हूं, ठीक है। ये जो है स्लो मोशन screw हो गया, टेंजेंट screw हो गया, आपका टेलीस्कोप हो गया, लेवल ट्यूब हो गया, ठीक है। अगर एडिशनल इसमें कंपास भी आप अरेंज कर सकते हैं, अगर जरूरत पड़ती है तो इसमें हम कंपास का भी अरेंजमेंट कर देते हैं, ठीक है। कंपास इसमें एक्सटर्नली आप लगा सकते हैं, ठीक है, कंपास लगा सकते हैं। और स्पिंडल वगैरह होते हैं इसमें, टेलीस्कोप है, लेंसेज हैं, ठीक है। और ये आपके सारे कंपोनेंट हो गए, लेवलिंग हेड हो गए, और ये सारे चीज़ें लगभग दस ग्यारह चीज़ें हैं अभी, और जो इसमें छूटता है मैं आपको बताता हूँ फटाफट। जो है पहला इसमें डंपी लेवल का था डियर, तो डंपी लेवल के में टेलीस्कोप के बारे में आपको बता ही चुका हूं मैं। टेलीस्कोप दो टाइप के होते हैं इसमें, एक्सटर्नल फोकसिंग टेलीस्कोप और इंटरनल फोकसिंग टेलीस्कोप, दोनों आप यूटिलाइज कर चुके हैं, यूज कर चुके हैं, मैं बता चुका हूं आपको। दूसरा हमारा है आई पीस, रैम्सडन, रैम्सडन आई पीस जनरली इसमें यूज होता है डियर, ठीक है। जनरली Level Instrument में बहुत ही पॉपुलर है, बहुत फेमस है रैम्सडन आई पीस। ये two by three focus distance की डिस्टेंस पर आपस में लगाए जाते हैं। इसमें दो plano convex lens two by three F, F for focus distance या फोकल लेंथ डिस्टेंस पर। और फोकस डिस्टेंस फोकल लेंथ क्या होती है डियर, आपको बता चुका हूं मैं कि डायफ्राम के ऑप्टिकल डायफ्राम के और ऑब्जेक्ट लेंस के सेंटर टू सेंटर डिस्टेंस जो होती है वो जो है वो के बीच की जो डिस्टेंस होती है, ठीक है, सेंटर टू सेंटर उनके बीच की जो दूरी होती है दैट इज फोकल लेंथ, उसको फोकस दूरी या फोकल लेंथ बोलते हैं। उसका two by three F distance पर दो प्लेनो कॉन्वेक्स लेंस जो है स्थापित होते हैं। और इसमें जो आपका ऑब्जेक्ट लेंस है, ऑब्जेक्ट लेंस में जो है आ, आपका दो समुत्तल लेंस यूज होते हैं, ठीक है। लेवल ट्यूब में आपको मैं बता ही चुका हूं, लेवल ट्यूब जो है, लेवल ट्यूब लॉन्गिट्यूडनल ट्यूब होती है, ये हमारे इंस्ट्रूमेंट को हॉरिजॉन्टल लेवल में लाने के लिए यूज होती है। इसमें ईथर और अल्कोहल भरा जाता है, छोट, थो, पूरा नहीं भरा जाता, थोड़ा सा बबल भी रह जाता है, और इसके शेप को कर्व शेप में बनाया जाता है, कुछ इस तरह से, ठीक है, कुछ इस तरह से बनाया जाता है। ये इस तरह से ये आपकी ट्यूब हो गई और ये बबल होता है, और इसमें देखिए इस तरह से निशान बने होते हैं, ठीक है। ये पता बताते हैं कि अपने सेंटर से किस तरह से भागता है। और ये एक निशान एक निशान दो एम mm या पॉइंट वन इंच का होता है, ठीक है ना? दो एम mm या पॉइंट वन इंच का होता है। इस पर कांच की ट्यूब होती है और यहाँ पर एक पर डियर जो है कैप्स्टन screw लगा रहता है, कैप्स्टन screw लगा रहता है और ठीक है, और एक पर जो है ये मेटल से जुड़ी हुई रहती है या फिर दोनों एंड पर कैप्स्टन screw लगा देते हैं। ये देखिए कर्व शेप में बनाया गया। कर्व शेप में बनाने का रीजन यही है डियर कि जो बबल होगा वो ऊपर की तरफ भागेगा और अपने सेंटर में चिपका रहेगा इधर उधर, तो इसको हमें देखने और इसको देखने के लिए रिफ्लेक्टर का भी अरेंजमेंट कराया, कांच की दर्पण पट्टी भी लगा दी जाती है, उससे आप बबल को देख सकते हैं। और इसी के परपेंडिकुलर डायरेक्शन में एक छोटी सी क्रॉस लेवल ट्यूब लगी रहती है, ये आप देख सकते हैं क्रॉस लेवल ट्यूब, जिसे pill box latest level instrument में ये पिल बॉक्स के नाम से जानी जाती है। छोटी सी गोल गोल ट्यूब हो जाती है ये और उसमें बबल में सेंटर भरा होता है, ठीक है। तो ये बेनिफिट आपको हो जाता है डियर। उसके बाद लेवलिंग हेड जो होता है डियर, दो तिकोनी प्लेट्स होती हैं, दो तिकोनी प्लेट्स होती हैं, एक दूसरे पर वो सपोर्टेड होती हैं, ठीक है, और इनके बीच में ये तीन screw होते हैं, ठीक है, इनके बीच में तीन screw होते हैं डियर, जिनको लेवलिंग screw या हम फुट screw के नाम से जानते हैं। ये लेवल screw या फुट screw हम अपन बोलते हैं इसको, लेवल screw और फुट screw बोलते हैं, ठीक है। ये नीचे वाली प्लेट को ट्राइवेट हम लोग बोलते हैं डियर, और ऊपर वाली प्लेट को ट्राइवेट बोलते हैं, ऊपर वाली प्लेट को ट्राइवेट बोलते हैं, ठीक है। और इन ये पूरा जो सिस्टम होता है डियर, इसको लेवलिंग हेड बोलते हैं। और इसमें नीचे थ्रेड्स कटी होती हैं, और ये जो ट्राइपॉड होता है आपका, जैसे मान लीजिए आपका Level Instrument हो गया, यहाँ पर नीचे ये थ्रेड्स कटी होती हैं डियर, चूड़ियां कटी होती हैं इस ट्राइपॉड में भी और इसमें भी, वो फिट करके उसमें घुमा के कस दिया जाता है उसको, <laughs> ठीक है। इसके बाद फोकसिंग screw होता है डियर screw. ये जो टेलीस्कोप है आपका, ये जो टेलीस्कोप आप देख रहे हैं, ठीक है, ये जो टेलीस्कोप है हम लोगों का, टेलीस्कोप में, ठीक है, टेलीस्कोप में टेलीस्कोप को फोकस करने के लिए फोकसिंग screw का अरेंजमेंट होता है डियर। इसमें लेवलिंग screw, फोकसिंग screw इसको बोलते हैं। और ये लेवल screw है, लेवल screw फुट screw इसलिए इनको बोलते हैं क्योंकि इन्हीं को घुमाकर एक साथ इनवर्ड या आउटवर्ड घुमा करके हमारा जो लेवल इंस्ट्रूमेंट है वो हॉरिजॉन्टल लेवल प्लेन में लाई करता है, ठीक है। इसीलिए इनको लेवल screw या फुट screw के नाम से जाना जाता है। इसमें कंसेप्ट हमेशा याद रखिए, जब हम इसे एक साथ इनवर्ट, देखिए दोनों ध्यान दीजिए, दो दो लेवल इसकी लेवल ट्यूब, इसकी जो टेलीस्कोप है उसको किन्हीं भी दो फुट screw के पैरेलल कर लेंगे, ठीक है, और एक साथ इनवर्ड या आउटवर्ड घुमाएंगे, अंदर मतलब दाएं, ये फंक्शन याद रखिए हमेशा। अगर अंदर घुमा रहे हैं तो ये बबल जो होगा लेवल ट्यूब का वो दाएं भागेगा, और अगर बाहर की तरफ घुमा रहे हैं डियर तो वो बाएं भागेगा।
तो इस कॉन्सेप्ट को आप ध्यान रखिए डियर, इससे आप कंफ्यूज नहीं होंगे, आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। अगर एक साथ अंदर की तरफ घुमा रहे हैं तो बबल दाईं तरफ भागेगा और एक साथ बाहर की तरफ घुमा रहे हैं तो बाएं की तरफ भागेगा। इस पर निशान जो दो एम एम है, देखिए पॉइंट वन एम एम का, और जो है इस पर ईथर और ईथर और ईथर एंड अल्कोहल लिक्विड इसमें फिल किया रहता है, बिकॉज इसकी विस्कोसिटी बहुत लो होती है, हाई टेम्परेचर के कारण और इस जो है कोई इफेक्ट जो है इस पर हमें बचाना होता है, बहुत सेंसिटिव भी होता है ये, ठीक है। कांच की क्रॉस कर्व फॉर्म में ट्यूब में ये भरा होता है, ठीक है। क्लैंप screw क्या है, क्लैंप screw क्या है डियर ना, कि जैसे ही आप ये कसने वाला पेंच है, इसको क्लैंप screw को जैसे आप क्लैंप कर देंगे अपने टेलीस्कोप को, फिर टेलीस्कोप आपका घूम नहीं पाएगा, ना ही हॉरिजॉन्टल प्लेन में ना ही, फिर वो फिक्स हो जाएगा एक जगह पर। तो लक्ष्य हमारा टारगेट होगा, फिर उससे हम टारगेट कर लेंगे उसको, ठीक है। लेकिन लक्ष्य को क्लियरली टारगेट करने के लिए, एग्जैक्टली बाइसेट करने के लिए हमें यूज करना पड़ता है डियर स्लो मोशन screw या टेंजेंट screw का। और ध्यान रखिए हमेशा मेरी बात को, slow motion screw tangent screw तभी काम करेगा जब क्लैंप screw आपका टाइट होगा। जब आपने अपने टेलीस्कोप को टाइट कर रखा है, मतलब टेलीस्कोप आपका कहीं इधर उधर घूम नहीं सकता, तब उसको क्लियरली अपने ऑब्जेक्ट को बाइसेट करने के लिए डियर हम जो है स्टोन टेंजेंट screw या स्लो मोशन screw का यूज करते हैं। ये टेंजेंट में होता है, इसको घुमाने से धीरे धीरे हमारा जो है फोकस होता रह, बनता रहता है उस पर, टारगेट पर, क्लियरली क्लैंप screw कसे होने के बावजूद, ठीक है। लेकिन क्लैंप screw ये तभी काम करेगा आपका जब क्लैंप screw टाइट होगा, ठीक है। इसी क्रम में डियर और उसके कंपास इसमें खांचा कटा होता है, लॉन्गिट्यूडनल टेलीस्कोप के पास जो है खांचा कटा होता है, उसमें हम अपनी आवश्यकता अनुसार जो है कंपास भी अरेंज कर सकते हैं नॉर्थ मेरिडियन रिप्रेजेंट करने के लिए, ठीक है। दूसरी बात एक और आता है इसमें डियर, डायफ्राम आता है। क्या आता है? डायफ्राम। अब इस डायफ्राम में जो डंपी लेवल है, डंपी लेवल में जो है डियर क्या होता है कि डंपी लेवल में डायफ्राम तो होता है लेकिन उसमें स्टेडिया नहीं होता। डायफ्राम एक पीतल का, ब्रास का एक रिंग होता है, ये इस तरह से पीतल का या ब्रास का एक रिंग होता है और उसमें आपका लाइनें हो सकती हैं, एक हॉरिजॉन्टल लाइन हो सकती है डियर, ठीक है, एक हॉरिजॉन्टल लाइन हो सकती है, एक वर्टिकल लाइन हो सकती है, यहाँ तक कि दो वर्टिकल लाइंस भी हो सकती हैं, ठीक है। और इस तरह से, इस तरह से भी सिस्टम आपको मिल सकता है। कारण क्या है, ये क्रॉस हेयर्स कहलाते हैं। कौन कौन से? ये जो आप देख रहे हैं जो खड़ी लाइनें और जो पड़ी लाइनें हैं, ये इनको कृस तंतु बोलते हैं, क्रॉस हेयर्स, क्रॉस हेयर्स, ठीक है। और ये जो आप ऊपर वाली लाइन और नीचे वाली लाइन को देख रहे हैं डियर, ठीक है, इस ऊपर वाली लाइन को अपर स्टेडिया बोलते हैं, ऊपर वाली लाइन को अपर स्टेडिया एंड नीचे वाली लाइन को डियर लोअर स्टेडिया बोलते हैं। क्या बोलते हैं? लोअर स्टेडिया, ठीक है ना, लोअर स्टेडिया। और इसके अलावा आप दो वर्टिकल और क्रॉस हेयर देख सकते हैं, ठीक है। ये हमारे इंस्ट्रूमेंट का परमानेंट एडजस्टमेंट करने के लिए और हमारे इंस्ट्रूमेंट का वर्टिकल एक्सिस चेक करने के लिए, वर्टिकलिटी, वर्टिकल प्लेन में रियल में लाई कर रहा है कि नहीं उसको चेक करने के लिए भी यूज किया सकते हैं। या ये इस कई तरह के आपको डायफ्राम मिल सकते हैं। हो सकता है कुछ डायफ्राम, डायफ्राम में आपको इस तरह से कंडीशन मिले कि ये जो दो आप देख रहे हो व्हाइट वाले, ये आपको ना मिले, ठीक है, ये भी कंडीशन हो सकती है। तो कई तरह के डायफ्राम के डिजाइन आते हैं, ऐसी बात नहीं है, तो इससे आप परेशान मत होइए, ठीक है। ये आपका जो है, ठीक, तो ये वर्टिकल क्रॉस होगा, अपर स्टेडिया लोअर स्टेडिया होगा। और ये पीतल की होती है, इस पर कैप्स्टन पेच लगा होता है डियर, इनके परमानेंट एडजस्टमेंट के लिए। और ये पीतल की जो रिंग होती है, इस, इस पूरे सिस्टम को डायफ्राम बोलते हैं। क्या बोलते हैं? डायफ्राम बोलते हैं। लेकिन एक चीज मैं बता दूं आपको कि जो डंपी लेवल है उसमें ये अपर स्टेडिया और ये लोअर स्टेडिया आपको नहीं मिलेगा, ठीक है। और अपर स्टेडिया लोअर स्टेडिया का काम क्या है कि जिस कभी कभी होता ऐसा होता है कि हम अपने ऑब्जेक्ट तक नहीं पहुंच सकते, तो उनके बीच की डिस्टेंस मेजर करने के लिए डायरेक्टली अपर स्टेडिया की मदद से लोअर स्टेडिया की मदद से हमें डिस्टेंस मेजर हो जाती है। एक्चुअली होता क्या है कि इन दोनों के बीच का जो डिफरेंस लेवल होता है उसको आई बोलते हैं, और जिसका मल्टीप्लाइंग कांस्टेंट होता है वो हंड्रेड, हंड्रेड इंटू आई से मल्टीप्लाई कर देते हैं डियर, तो उस पॉइंट की हमें डिस्टेंस मेजर हो जाती है, ठीक है। कैसे करते हैं वो भी सब टैक्योमेट्री में, इसको टैक्योमेट्री सर्वे कहते हैं, हायर क्लासेस में भी पढ़ा जाता है इसको, ठीक है। तो ये चीजें जब मैं आपको पढ़ाऊंगा और ज्यादा क्लैरिफाई होंगी और ज्यादा क्लियर होंगी, कोई दिक्कत नहीं है, परेशान मत होइए उससे। अभी तो बहुत सारी चीजें मुझे बतानी है आपको, ठीक है। तो इस पूरे सिस्टम को डायफ्राम बोलते हैं। जो डायफ्राम इसमें होता है डियर, किसमें, डंपी लेवल में, उसमें आपको लोअर स्टेडिया अपर स्टेडिया नहीं मिलेगा। मतलब किसी बिंदु की दूरी हम नहीं मेजर कर सकते हैं डंपी लेवल की मदद से, डिस्टेंस, ठीक है। उसे हमें फिर चेन या टेप की मदद से ही मेजर करना पड़ेगा, ठीक है। ये चीज है डियर। और दूसरी बात यह है कि ऑब्जेक्ट पीस आई पीस को आपस में आप चेंज नहीं कर सकते डंपी लेवल में, ठीक है। तो ये सारी चीजें हैं। अब चलिए फटाफट जो जो मैंने कंपोनेंट आपको बताया उसमें मैं आपको इसके लाइन डायग्राम में मैं शो करता हूं, ठीक है। लाइन डायग्राम में देखिए अब हम लोग आ गए हैं जिसकी मैं बात कर रहा था डियर, ठीक है। तो लाइन डायग्राम में देखिए सबसे पहले ये देखिए टेलीस्कोप हो गया, देखिए टेलीस्कोप मैंने लिख दिया है वन और टू टाइप के दोनों के। और इसमें जैसा कि मैंने बताया था आपको एक्सटर्नल फोकसिंग अब ज्यादा यूज नहीं होता है, अब ज्यादातर इंटरनल फोकसिंग यूज होता है। लेकिन इंटरनल फोकसिंग का एक बहुत बड़ा ड्रॉबैक है। इंटरनल फोकसिंग में धूल, धूल वगैरह जब पड़ जाती है तो इसकी साफ सफाई में दिक्कत आती है, फिर इमेज जो क्रसतंतु होते हैं, जो इमेज बनता है वो धुंधला बनने लगता है। जबकि एक्सटर्नल फोकसिंग में हम उसको साफ कर सकते हैं, लेकिन इसमें घिसन ज्यादा होता है, पार्टिकल्स का मूविंग पार्टिकल्स हैं, घिसन सरकती है और हमारे टेलीस्कोप की लेंथ भी कम ज्यादा होती रहती है, ठीक है। तो अपने अपने इनके बेनिफिट है, अपने अपने ड्रॉबैक्स भी हैं, आप परेशान मत होइए। ये फोकसिंग screw है जिसकी मैं बात कर रहा था डियर, ये फोकसिंग screw है, फोकसिंग screw है ना, ये फोकसिंग screw है डियर। ये वो लेवल ट्यूब है डियर जिसकी मैं बात कर रहा था, ये लेवल ट्यूब है, लेवल ट्यूब, ठीक है। ये वो कंपास है जिसकी मैं बात कर रहा था डियर, कंपास यहाँ पे देखिए अरेंज कराया है इन्होंने। ये वो लेवलिंग हेड है डियर जिसकी मैं बात कर रहा था आपसे, लेवलिंग हेड, लेवलिंग हेड। और इस लेवलिंग हेड में डियर ये ऊपर वाली प्लेट को जो आप देख रहे हैं इसको ट्राइबेट बोलते हैं, ट्राइब्रेच, ठीक है। और नीचे वाली प्लेट को डियर ट्राइवेट बोलते हैं, नीचे वाली प्लेट को ये ट्राइवेट है, ट्राइवेट, ठीक है ना। ये ट्राइवेट, ये वो लेवल screw है डियर जिनकी मैं बात कर रहा हूँ। देखो तिकोने आप दिख दिख रहे हैं आपको, लेवल screw या फुट screw जिनको अपन लोग बोलते हैं, लेवल और फुट screw, ठीक है ना, लेवल और फुट screw इनको हम बोलते हैं डियर, ठीक है। ये आई पीस हो गया हम लोगों का, हम लोग के इंस्ट्रूमेंट का आई पीस। ये आपका ऑब्जेक्ट पीस हो गया डियर, ऑब्जेक्ट वेन भी बोल सकते हो आप, ऑब्जेक्ट वेन। ये देखिए उस पर ढक्कन है, कवर है, ये ये कवर है, ठीक है, कवर ढकने के लिए यूज होता है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे देखिए कहीं पर क्रॉस लेवल ट्यूब, इसी के क्रॉस में देखिए गोलाकार ऐसे ट्यूब, ये देख रहे हैं इस तरह से, तो ये आप क्रॉस ट्यूब, क्रॉस लेवल बोल सकते हैं इसको, ठीक है, क्रॉस लेवल आप इसे बोल सकते हैं डियर। ये फोकसिंग screw हो गया डियर, और इसी को यहाँ से आई पीस को भी फोकस करते हैं, ठीक है ना, आई पीस को भी फोकस करते हैं। और ये कॉलर की मदद से देखिए, दो कॉलर हैं, उन कॉलर की मदद से और स्पिंडल की मदद से बहुत दृढ़ता से जुड़ी होती है। डियर बात ये डियर बहुत ही ये स्ट्रॉन्ग और कॉम्पैक्ट इंस्ट्रूमेंट है, स्ट्रॉन्ग एंड कॉम्पैक्ट, ठीक है ना, स्ट्रॉन्ग एंड कॉम्पैक्ट इंस्ट्रूमेंट है ये डियर, ठीक है, स्ट्रॉन्ग एंड कॉम्पैक्ट इंस्ट्रूमेंट होता है ये। इसका स्थायी समंजन तो थोड़ा देर में होता है लेकिन स्टेबल होता है। अभी और जितने आप आगे पढ़ेंगे वाई लेवल और भी लेवल, उनका उतना इफेक्टिव नहीं है, वो जल्दी तो हो जाते हैं उनका परमानेंट एडजस्टमेंट, एडजस्टमेंट तो जल्दी हो जाता है उनका, लेकिन वो जल्दी ही डिस्टर्ब भी हो जाता है, वो स्टेबल नहीं होता क्योंकि इसमें मूविंग पार्ट ज़्यादा है, ठीक है। अब इसमें नीचे देखिए, नीचे जो मैं बताया जो थ्रेड कटी होती है इसी के नीचे है, ठीक है, इसी के नीचे है जो थ्रेड कटी होती है डियर, बता दूं मैं आपको जो है, ठीक है। तो ये आपको इसके और इमेजेस, अगर इसके मैं मॉडर्न फॉर्म की बात करूं डियर, ठीक है, तो मॉडर्न फॉर्म में आपको देखने को मिलेगा इस तरह से, ठीक है, ये इसका मॉडर्न फॉर्म है और मतलब टाइम के साथ साथ चीजें मॉडिफाई होती चली गई है ना, तो ठीक है, टाइम के साथ साथ चीजें मॉडिफाई होती चली गई। तो यहाँ पे देखिए आप, जो मैं क्रॉस बबल ट्यूब की बात कर रहा था, ये देखिए क्रॉस बबल ट्यूब हो गया, ठीक है, ये क्रॉस बबल ट्यूब हो गया डियर, ठीक है, ये आपका जो है क्रॉस बबल ट्यूब हो गया जिसकी मैं बात कर रहा था, ये क्रॉस बबल ट्यूब। ये देखिए नीचे यहाँ पे देखिए कंपास, देखिए ग्रेजुएटेड रिंग भी बना हुआ है, देखिए कंपास का भी अरेंजमेंट किया है इन्होंने। ये देखिए आई पीस यहाँ पर बबल ट्यूब के बाद देखिए आई पीस का अरेंजमेंट कर दिया है इधर लेफ्ट साइड में। देखिए फोकसिंग screw भी इन्होंने दे रखा है। ये देखिए ऑब्जेक्ट ग्लास है, ऑब्जेक्ट लेंस है। ये देखिए फुट screw है जिसकी बात हम अपन लोग कर रहे थे हम लोग, ठीक है। तो ये उसका और मतलब डेवलप फॉर्म है, मॉडर्न फॉर्म है, और अच्छे से इसमें आपको क्लियर होगा, ठीक है। तो ये चीजें हो गई आपकी। अगर इसके मैं और कंपोनेंट की बात करूं तो कुछ इस तरह से आपको दिख सकता है ये डियर, ठीक है, इस तरह से आपको दिख सकता है। देखिए ये <clears throat> टेंजेंट screw को ही देखिए एजीमूथ screw भी कहा जाता है। ये देख रहे हैं टेंजेंट screw को एजीमूथ screw कहा जाता है। इसके नीचे देखिए जो थ्रेड्स की मैं बात कर रहा था ये वही थ्रेड्स है, देखिए नीचे थ्रेड्स कटा हुआ है, ठीक है, ये थ्रेड्स कटा हुआ है डियर। और ये लेवलिंग screw है जिसकी मैं बात कर रहा था आपके, आपसे आपको क्लियर हो गया होगा। ये देखिए एजीमूथ क्लैंप है, एजीमूथ क्लैंप भी बोलते हैं इसको, क्लैंप screw को एजीमूथ क्लैंप भी बोलते हैं, टेंजेंट screw को टेंजेंट screw बोलते हैं। लेवलिंग हेड देखिए ये देख रहे हैं लेवलिंग हेड जिसकी मैं बात कर रहा था, दो तिकोनी प्लेट्स, एक प्लेट ये डियर, ठीक है, एक प्लेट ये और एक प्लेट ये, ठीक है, देख रहे हैं ये एक प्लेट ये और एक प्लेट यहाँ पे, देखिए पूरा लेवलिंग हेड हो गया ये, इसके screw है, ये देखिए लेवल, लेवलिंग लेवल ट्यूब हो गई ये डियर, ये फोकसिंग screw हो गया, ठीक है, और पार्टिकल एडजस्टिंग screw हो गया, ये देखिए आई पीस हो गया, ठीक है। और भी इसके कुछ इमेजेस मैं आपको यहाँ पर दिखाता हूँ, ठीक है, जिससे आपके कुछ डाउट्स और क्लियर हो जाएं, ठीक है। ये देख रहे हैं लाइन डायग्राम, देख रहे हैं जिसकी मैं लाइन डायग्राम की बात कर रहा था, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए वही जिसकी मैं बात कर रहा था, देखिए क्रॉस लेवल ट्यूब, देखिए क्रॉस बबल यहाँ पर देखिए आपको दिख रहा होगा, ठीक है। मैं पेन चेंज कर देता हूँ जिससे आपको और क्लियर हो जाए, ठीक है। ये देखिए क्रॉस लेवल ट्यूब जिसकी मैं बात कर रहा था, ये क्रॉस लेवल ट्यूब हो गया हमारा, ये ऑब्जेक्ट लेंस हो गया, सर्कुलर कंपास, देखिए यहाँ पर सर्कुलर कंपास भी प्रोवाइड किया गया है, ठीक है। फुट screw भी देखिए यहाँ पर जो दिए तिकोने तीन, ट्राइब्रेच, देखिए ऊपर वाली प्लेट को ट्राइब्रेच बोलते हैं, नीचे वाली प्लेट को ट्राइवेट बोलते हैं, ठीक है, नीचे वाली प्लेट को डियर ट्राइवेट बोलते हैं, ठीक है ना। उसके बाद देखिए इस पूरे असेंबली को, इस पूरे असेंबली को लेवलिंग हेड बोलते हैं, देख रहे हैं, ये देखिए लेवलिंग हेड लिखा हुआ है, ठीक है, लेवलिंग हेड हो गया ये डियर आपका। इसके बाद ये फोकसिंग screw देखिए, कंपास अपने टेलीस्कोप का आई पीस हो गया ये, डायफ्राम जिसकी मैं बात कर रहा था, देख रहे हैं डायफ्राम हो गया ये, ठीक है, ओके।
ये देख रहे हैं, इसके नीचे देखिए ट्राइप, ये जो थ्रेड्स जो कटे होते हैं यहाँ पे थ्रेड्स है, फिर ट्राइपॉड देखिए यहाँ पर नीचे सेट आउट किया गया है, ठीक है। अभी मैं इसको और आपको एक्सप्लेन करूं, ठीक है, ये जो है, और अगर अपन लोग बात करें तो इसमें आ जाइए, ठीक है। इसमें अगर मैं बात करूं, सॉरी हाँ, इसमें मैं बात करूं डियर, तो इसमें भी आपको देखिए काफी चीजें आपको यहाँ पे भी क्लियर हो सकती हैं। देखिए एक नंबर क्या है, फर्स्ट नंबर लेवलिंग हेड, देख रहे हैं एक नंबर लेवलिंग हेड, देखिए लेवलिंग हेड कहाँ गया अपन लोगों का, एक नंबर ये, दिस इज लेवलिंग हेड, ठीक है ना, लेवलिंग हेड, ठीक है। तो दूसरा पेन मैं ले लेता हूँ, हो सकता है क्लियर कम हो रहा हो, ठीक है। तो लेवलिंग हेड, ठीक है, देखिए ये एक नंबर लेवलिंग हेड, ठीक है ना, ये लेवलिंग हेड हो गया अपना, क्लियर हो रहा होगा आपको, ये लेवलिंग हेड, ठीक है ना, लेवलिंग हेड, ओके ना। डम्पी लेवल का ये इमेज देखिए आपको यहाँ पर क्लैरिफाई किया गया है। दो नंबर पे आ जाइए, देखिए दो नंबर टेलीस्कोप है, देखिए दो नंबर कहाँ गया अपन लोग का, दिए, देखिए टेलीस्कोप, ये टेलीस्कोप हो गया है ना। थर्ड नंबर पे आइए, देखिए आई पीस, देखिए ये आई पीस, देखिए आई पीस, आई पीस हो गया ये। फोर्थ नंबर पर डियर देखिए अगर बात करें, फोर्थ नंबर पर क्या डायफ्राम है, ये देखिए डायफ्राम, ये डायफ्राम हमेशा याद रखिए डियर, डायफ्राम हमेशा थोड़ा सा आगे होता है आई पीस से, उसके बाद लास्ट में ऑब्जेक्ट लेंस होता है। देखिए सिक्स नंबर पर देखिए रे शेड या ऑब्जेक्ट लेंस, रे शेड या ऑब्जेक्ट लेंस, ठीक है। फोर्थ नंबर पर डायफ्राम भी आपको मिल गया है, देखिए डियर। फाइव नंबर पर देखिए फोकसिंग screw है, ये, ये फोकसिंग screw है, ये फाइव नंबर, ये फोकसिंग screw है जिसकी मैं बात कर रहा था, फोकसिंग screw इसी को बोलते हैं, ठीक है ना, फोकसिंग screw इसको बोलते हैं। सिक्स नंबर पे आ जाइए, देखिए सिक्स नंबर रेशिएड हो गया। सेवन पे देखिए लेवल ट्यूब, सेवन पे लेवल ट्यूब, देखिए सेवन नंबर का ये देखिए लेवल ट्यूब जिसकी मैं बात कर रहा था, ये लेवल ट्यूब हो गया, ओके ना। लेवल ट्यूब नट्स, इसके देखिए नट्स हैं ये आठ नंबर, देख रहे हैं इसको लेवल ट्यूब के नट्स हैं ये, कैप्स्टन screw भी बोल सकते हैं आप इनको, ठीक है, कैप्स्टन screw भी आप इनको बोल सकते हैं। इसके बाद क्रॉस बबल ट्यूब, देखिए क्रॉस बबल ट्यूब नौ नंबर, ठीक है, नौ नंबर क्रॉस बबल ट्यूब, ठीक है। तो आई थिंक सारी चीजें क्लियर हैं आपको, क्लैरिफाई है। एक नंबर लेवलिंग screw हो ही गया, ठीक है। तो ये मुझे लगता है कि काफी कुछ आपको क्लियर हो गया होगा डियर जो है, ठीक है, काफी कुछ आपको क्लियर हुआ होगा जो है आपका जो लेवलिंग, जो आपका डम्पी लेवल है उसके बारे में। तो फटाफट चलिए अब मैं आता हूँ जो है डम्पी लेवल को सॉलिड लेवल ही बोला जाता है डियर। इसके बाद अब हम लोग बात करते हैं दूसरा वाई लेवल की। सेकेंड अब हम लोग चलिए दूसरे नंबर पर आते हैं, दैट इज वाई लेवल। क्या है डियर? वाई लेवल, इसी को वाई लेवल बोलते हैं, ठीक है। क्यों बोलते हैं वाई लेवल अभी बताता हूं मैं आपको। जो है एक्चुअली मैंने बताया ना कि जैसे जैसे टाइम टू टाइम चीजें मॉडिफाई होती गई, तो अब धीरे धीरे उसका मॉडिफिकेशन हुआ। सबसे पहला डम्पी लेवल था, तो उसमें बहुत, आ, उसमें चीजों को और मॉडिफाई किया गया। तो ये क्या है कि इसका जो टेलीस्कोप है ना डियर, इसका जो टेलीस्कोप है वो दो वाई प्रकार के सब, इस जो है वाई प्रकार के सपोर्ट्स पर आधारित होता है। ये टेलीस्कोप हो गया, टेलीस्कोप, ठीक है, दो वाई प्रकार के सपोर्ट पर ये सपोर्टेड होता है, इसीलिए इसको वाई लेवल बोलते हैं। क्या बोलते हैं? वाई लेवल बोलते हैं डियर। खास बात ये है कि इसके जो आई पीस है, eye piece and object vane, ठीक है, ऑब्जेक्ट वेन, ठीक है ना, आई पीस ऑब्जेक्ट वेन, ये जो है इसको जो है निकाल कर अलग किया जा सकता है डियर, इसको निकाल कर अलग किया जा सकता है और इसके आपस में सिरे अदला बदली की जा किए जा सकते हैं, ठीक है। इसके सिरों को निकाल के अलग किया जाता है, इसको वर्टिकल लॉन्गिट्यूडनल एक्सिस, ठीक है, L axis, longitudinal axis, longitudinal axis के अलोंग, लॉन्गिट्यूडनल एक्सिस के अलोंग डियर, लॉन्गिट्यूडनल एक्सिस के अलोंग जो है इसको जो है घुमाया जा सकता है, वर्टिकल प्लेन में अपन लोग रोटेट कर सकते हैं, ठीक है। तो ये घूम सकता है जो कि डम्पी लेवल नहीं घूम सकता था आपका। इसको हम अपन चेंज कर सकते हैं जो कि डम्पी लेवल में आप नहीं कर सकते हैं, ठीक है। बाकी सारी प्रॉपर्टीज वही तरह होती हैं, लेकिन इसका डियर जो परमानेंट एडजस्टमेंट है वो जल्दी हो जाता है। Permanent adjustment, permanent adjustment easy है, इजी परमानेंट एडजस्टमेंट है, लेकिन इजी तो है लेकिन ये स्टेबल नहीं होता है डियर, क्योंकि क्या है ना कि इसके मूविंग पार्ट्स ज्यादा होते हैं, तो इसको अपन लोग स्टेबल तो कर सकते हैं, परमानेंट एडजस्टमेंट तो कर सकते हैं, लेकिन ये बहुत जल्दी फिर वो फिर चेंज हो सकता है, ठीक है, क्योंकि इस, ये इसके मूविंग पार्ट ज्यादा होते हैं, ठीक। तो इसीलिए इसको वाई लेवल बोलते हैं डियर, वाई लेवल पर सपोर्टेड है। बाकी जैसे कि फोकसिंग screw हो गया है ना, फोकसिंग screw हो गया, लेवल screw हो गया, टेंजेंट, वो सारी चीजें उसी तरह रहती हैं जैसे डम्पी लेवल की तरह रहती हैं। तो ये चीजें हैं, ठीक है। उसके बाद डियर नेक्स्ट आता है थर्ड, जिसकी मैं बात करूं अगर, तो थर्ड नंबर पर आता है डियर जिसकी मैं बात करूं उसको बोलते हैं रिवर्सिबल लेवल। क्या बोलते हैं? रिवर्सिबल लेवल, ठीक है। रिवर्सिबल लेवल डियर क्या होता है आपको बता दूं। रिवर्सिबल लेवल दो टाइप के होते हैं, रिवर्सिबल लेवल दो टाइप के होते हैं डियर, ठीक है।
एक कुक्स रिवर्सिबल लेवल है, एक Cook's reversible level, reversible level और एक कुशिंग लेवल है डियर। एक क्या है? कुशिंग लेवल, कुशिंग लेवल, ठीक है। एक रिवर्स कुक्स रिवर्सिबल लेवल है, एक कुशिंग्स लेवल है, ठीक है। ये दो टाइप के होते हैं रिवर्सिबल। एक्चुअली जो रिवर्सिबल, जो रिवर्सिबल लेवल है ना, ये, ये कंबाइन, ये दोनों का इस, इसमें क्या है कि जो भी आपके डंपी लेवल थे और जो आपका ये है, क्या नाम है जिसको सेकंड में मैंने बताया वाई लेवल, इन दोनों का सम्मिलित रूप है, इन दोनों का कंबाइंड फॉर्म है। ये कंबाइंड फॉर्म है डियर, इसमें कंबाइंड प्रॉपर्टीज हैं, combined properties of, combined properties of, combined properties of dear, किसकी कंबाइंड प्रॉपर्टीज हैं? Dumpy level, dumpy level and Y level की, ठीक है। Dumpy level and Y level की मिली जुली प्रॉपर्टीज। रीजन क्या है कि ये जो है डियर screw द्वारा, नटों द्वारा, ठीक है, बाय screw, बाय screw द्वारा डियर, ये जो इसका जो टेलीस्कोप है ये दो कॉलर पर जो है सपोर्टेड होता है, दो कॉलर और एक स्पिंडल से जुड़े होते हैं, लेकिन ये screw द्वारा जुड़े होते हैं। तो screw का क्या है कि जब भाई आपने कस दिया तब वो डंपी लेवल बन गया, और जब आपने उसको रिलीज कर दिया, ढीला कर दिया, लूज कर दिया, तब वो आपका वाई लेवल बन गया। अब जैसे मन के उसका आशीर्वाद बदली कर लो, उसका इसका एडजस्टमेंट भी इजी है, जल्दी हो जाता है। और इसमें जो है इसके आपस में सिरे अदल बदल सकते हैं, वर्टिकल प्लेन में इसको भी आप जो है रिवर्स कर सकते हैं, टेलीस्कोप निकाल सकते हैं, ऑब्जेक्ट पीस की जगह आई वेन, ऑब्जेक्ट वेन की जगह आई पीस, ठीक है, वो आप कर सकते हैं, जो कि आप डंपी लेवल में नहीं कर पाते थे, ठीक है। तो जब हम इसे सपोर्ट कर देते हैं तब ये वाई लेवल की तरह हो जाता है, जब क्लैंप कर देते हैं, screw को टाइट कर देते हैं, तब ये डंपी लेवल की हो जाता है। बाकी सारी प्रॉपर्टीज की अगर मैं बात करूं डियर, तो प्रॉपर्टीज वैसी ही है मिली जुली जैसे डंपी लेवल और वाई लेवल में होती है, ठीक है। तो आई थिंक मेरे ख्याल से ये चीजें आप सभी को क्लियर होंगी। अब इसके आगे मैं नेक्स्ट जो है डिस्कशन हमारा जो है नेक्स्ट लेक्चर में चलेगा, ठीक है। तब तक आप जो भी चीजें पढ़ाई जा रही, जो भी चीजें बताई जा रही, उन पर फोकस करिए, उन पर जो है अच्छे से प्रैक्टिस करिए, और मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट लेक्चर में। Okay, thank you everyone, thank you so much.